Hello friends, welcome to my YouTube channel जिसका नाम है beyond books education justifying education. आज हम पढ़ने वाले हैं स्टैंडर्ड 9 social science और मैं हूं आपका friend and teacher Ashish Bachwani. आज हम पढ़ने वाले हैं चैप्टर नंबर 8 politics के बारे में, जिसका part 1 आज हम पढ़ने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सो चैप्टर नंबर 8 जो है उसका नाम है Framing of Constitution and its feature. तो आज हम पढ़ने वाले हैं कि हमारे भारत का जो संविधान है, Constitution है, वो क्या है, किस तरह से बना था और उसके कौन से कौन से फीचर्स हैं। गाइस, ये जो वीडियो है ना, चैप्टर 8, 9, 10 और 11, हमारे पास ये जो चार चैप्टर हैं ये politics के हैं। अगर आपको politics में थोड़ा भी इंटरेस्ट नहीं है, आपको बोरिंग लगता है कि हमारे प्राइम मिनिस्टर कौन से हैं, गवर्नर क्या होता है, ओके, प्रेसिडेंट क्या होता है, वाइस प्रेसिडेंट क्या होता है, लोकसभा और वोटिंग कैसे होती है, तो ये सारी चीज़ों के जो आपके क्वेश्चन के आंसर है इन चार चैप्टरों में मैं आपको बताने वाला हूँ, और वो भी डिटेल में। आप यूट्यूब पे किसी भी तरह का वीडियो देख लीजिए, आपको शायद थोड़ा बहुत कंफ्यूजन रहेगा, पर ये चार चैप्टर पढ़ने के बाद आपको कोई कंफ्यूजन नहीं रहेगा। चाहे आप एसएससी की एग्जाम दे रहे हो, बैंकिंग की एग्जाम दे रहे हो, रेलवे की एग्जाम दे रहे हो, कोई भी गवर्नमेंट एग्जाम दे रहे हो, या फिर आप यूपीएससी या फिर जीपीएससी की भी प्रिपरेशन कर रहे हो, तो ये जो इन्फॉर्मेशन मैं आपको इन चार चैप्टर में देने वाला हूँ ये बहुत ही बेसिक और इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट रहने वाली है। तो आपके पेरेंट्स हैं, आपके फ्रेंड्स हैं, अगर उनको भी ये इन्फॉर्मेशन समझनी है तो उनके लिए भी ये बहुत ही हेल्पफुल है। इन चैप्टर को एज अ चैप्टर मत पढ़िए, इनको एज अ लर्निंग की तरह पढ़िए, क्योंकि ये चैप्टर को समझना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये आपको लाइफ टाइम काम आने वाला है। सो स्टार्ट करते हैं इन चैप्टर को हम लोग आज। चैप्टर नंबर 8 क्या क्या पढ़ने वाले हैं आज हम। What we are learn today. सबसे पहले what is Constitution. तो हम Constitution से लेके एंड तक के किस तरह से पूरा काम होता है, मतलब कि ए टू जेड सारी चीजें हम लोग पढ़ने वाले हैं। सबसे पहला क्वेश्चन कि Constitution क्या है, explain importance of Constitution, Constitution के इंपॉर्टेंस के बारे में पढ़ने वाले हैं। Explain process of framing Indian constitution, फिर इंडिया का जो Constitution है किस तरह से बना वो पढ़ने वाले हैं। And why the Constitution of India is the most detailed and elaborate national document, क्यों हमारा जो ये Constitution का जो डॉक्यूमेंट है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है और बहुत ही डिटेल में लिखा हुआ है। तो पहले चार क्वेश्चन आज हम पढ़ने वाले हैं। सबसे पहला क्वेश्चन हमारे सामने है what is Constitution, Constitution क्या है। So any systematic collection of rule, किसी भी तरह के रूल का एक मिश्रण, मतलब कि इंडिया में बहुत सारे रूल हैं, किसी भी काम को करने के लिए आपको क्या करना पड़ता है, आपको रूल फॉलो करना पड़ता है। ऐसे बहुत सारे रूल का जो कलेक्शन है Design to govern a country, ऐसे बहुत सारे रूल्स का कलेक्शन बनाया गया है ताकि जो हमारी कंट्री है उसको बहुत ही इजी तरह से गवर्न मतलब कि चलाया जाए और लोगों को कंट्रोल किया जाए। And regimen is known as a constitution. और ऐसे जो रूल्स का जो ग्रुप है जिससे हम लोग कंट्री के लोगों को बता सकते हैं कि आप किसी भी तरह का काम करने के लिए कौन से रूल को फॉलो करोगे और किस तरह से आप किस काम को इजीली कंप्लीट करोगे। तो ऐसे जो रूल्स एंड रेगुलेशन जिस बुक में लिखे हुए हैं उसका नाम क्या है? Constitution. ओके, मतलब इसे हम कह सकते हैं group of rules, otherwise collection of rule जिसको कंट्री को चलाने के लिए बनाए गए थे। That is a constitution. तो ये सबसे पहला क्वेश्चन था कि Constitution क्या है। ये डेफिनेशन वन मार्क में एग्जाम में पूछ सकते हैं, तो इसको याद रखना है as a purpose of standard 9। अगर आप जनरली पढ़ रहे हो किसी भी बैंकिंग या गवर्नमेंट के एग्जाम के लिए तो कोई दिक्कत नहीं। सेकंड अगर हम देखें तो हमारे सामने सेकंड क्वेश्चन है, explain the importance of constitution. Constitution का क्या इंपॉर्टेंस है हमारे सामने, क्यों ये इतना इंपॉर्टेंट है? Constitution is the basic and most important document. हमारे इंडिया में सबसे बेसिक और सबसे महत्व का डॉक्यूमेंट रहा है, क्योंकि यही एक चीज है जिसको हम लोग कंट्री को इजीली चलाने के लिए फॉलो करते हैं और इंडिया के सारे के सारे लोग जितने भी पीपल्स हैं वो इसी चीज को फॉलो करते हैं, इवन वो प्राइम मिनिस्टर हो या फिर कोई छोटा सा इंसान क्यों ना हो। The laws of the country are based on the constitution. हमारे कंट्री के जो लॉ है, जो नियम है, वो किसके आधार पर है? Constitution के आधार पर है। मतलब कि ये एक तरह की बुक हो सकती है जिसके अंदर बहुत सारे नियम लिखे हैं, लॉस लिखे हैं या फिर रूल्स लिखे हुए हैं, उसी के आधार पर हम कंट्री को चलाते हैं। The country's constitution and the constitution's law, मतलब कि हमारी कंट्री के, देश के जो Constitution है, नियम है, और उसके अंदर जो अलग-अलग नियमों को बनाया गया है, अलग-अलग सब्जेक्ट को डिवाइड किया गया है और उनको अलग-अलग टाइप्स में बताया गया है कि आप किस तरह के काम के लिए कौन सा रूल फॉलो करोगे, जिसे हम कहते हैं टाइप्स, या फिर हम कह सकते हैं कि किस तरह का काम, किस प्रकार का काम आप कर रहे हो। आप एक बिजनेसमैन हो, आप एक स्कूल ओपन करना चाहते हो, आप एक एनजीओ ओपन करना चाहते हो, या फिर आप किसी भी तरह के आर्मामेंट मतलब कि हथियार खरीदना चाहते हो, कोई भी तरह का काम करना चाहते हो, उन सारी चीजों के बारे में, उन सारी चीजों के रूल्स के बारे में आपको इस बुक में बताया गया है। The constitution is a superior to all the law of the country. Bharat में जितने भी नियम हैं उन सबसे ऊपर क्या है? Constitution. Constitution involve the periodically changing requirement of the people's aspiration. इसके अंदर क्या-क्या बताया गया है कि किस तरह से लोग जो है अपनी जरूरतों को बदलते हैं समय के हिसाब से। ओके, उनकी जो इच्छाएं हैं, उनकी जो एक्सपेक्टेशन है वो बदलती रहती है, उनका जो इंटरेस्ट है, किन किन चीजों में वो इच्छुक है, उनको क्या-क्या पसंद है, ना पसंद है, इवन उनके जो इमोशन है कितने इंपॉर्टेंट है कंट्री के लिए और वो किस तरह से चेंज होते हैं, वो इस बुक में आपको इजीली बताया गया है।
इसी वजह से that is the reason constitution is known as a live and basic document, क्योंकि यही एक नियमों की जो बुक है, नियमों की जो बुक है, आपको एक तरह का कनेक्शन दिखा दिखाती है कि लोग किस तरह से कनेक्टेड हैं एक दूसरे के अंदर। और जैसे ही फीलिंग्स में चेंज आती है, कंस्ट्रक्ट एक्सपेक्टेशन में चेंज आती है, या फिर किसी भी तरह के सिचुएशन में चेंज आती है, और अगर उस सिचुएशन के बारे में या फिर उस सिचुएशन के रिगार्डिंग कोई भी रूल्स Constitution में नहीं लिखा तो आप इसको चेंज भी कर सकते हो। मतलब कि ये टोटली किस पर डिपेंडेंट है, लोगों पर डिपेंडेंट है, इसलिए इसको लाइव एंड बेसिक डॉक्यूमेंट भी कहा जाता है। सो ये क्वेश्चन नंबर टू था। Question number three, explain the process of framing Indian constitution. हमारा भारत का जो संविधान है, Indian Constitution है, वो किस तरह से बनाया गया। Before independence, the British government on 25th March 1946 handed the duty to the Cabinet Mission. तो आप सबने ये कैबिनेट मिशन के बारे में पढ़ा होगा कि जो कैबिनेट मिशन है उसके अंदर कितने मेंबर थे, तीन मेंबर थे, और उन्होंने इंडिया का जो है इंडिपेंडेंस जो है उसका सॉल्यूशन लाने के लिए बहुत सारे नियमों की एक बुक बनाई थी। ओके, वो सिर्फ बेसिक बुक थी, वो हमारा Constitution नहीं था कि किस तरह से इंडिया का पार्टीशन होगा, कौन से लोग इंडिया में रहेंगे, कौन से लोग इंडिया के बाहर जाएंगे, ये सिर्फ चीजों के बारे में डिस्कस किया था और डिटेल इन्फॉर्मेशन नहीं थी। तो कैबिनेट मिशन में कितने लोग थे, तीन लोग थे, और उन्होंने मतलब कि ब्रिटिश गवर्नमेंट ने 25 मार्च 1946 को ये सारी की सारी जो आ, इंडिया की जो प्रोसेस है, इंडिया को आजाद करने की प्रोसेस शुरू कर दी थी, और ऑलमोस्ट सारी पावर जो है धीरे धीरे इंडिया के लोगों को देनी शुरू कर दी थी। लेकिन ये कंप्लीट कब हुई, तो ये 15 अगस्त नाइनटीन सेवन, फोर्टीन सेवन को कंप्लीट हुई थी, इसलिए हम उसी दिन को एज इंडिपेंडेंस डे सेलिब्रेट करते हैं। But continuous on the basis of recommendation of the cabinet mission the constitution assembly was constitute. अब कैबिनेट मिशन में तीन लोग थे और उन लोगों ने सोचा कि अगर हमें आजादी मिल गई, जो कि हमें मिली 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को, बट इस 1946 से इन 1947 के बीच में, ओके, आ, ये कैबिनेट मिशन बना, उससे पहले ही हम लोग Constitution तो बना ही रहे थे कि हमें अगर आज़ादी मिल जाए तो हम कौन से कौन से रूल बनाएंगे और कौन से कौन से रूल जो है नियमों का पालन करेंगे लोगों के साथ मिलकर। तो Constitution असेंबली बनी जहां पे लोगों ने स्ट्रक्चर डिसाइड किया कि किस तरह से हमारा जो भारत का संविधान है वो बनेगा, जिसमें रूल्स एंड रेगुलेशन होंगे। Constitution assembly comprised 389 member. इसमें कुल कितने मेंबर थे, तीन सौ निन्यासी, थ्री हंड्रेड एटी नाइन मेंबर थे। और ये जो मेंबर थे ये बिना किसी जात पात, किसी भी धर्म, किसी भी स्त्री पुरुष के भेदभाव के बिना या ऊंच नीच के भेदभाव के बिना, किसी भी तरह के जियोग्राफिकल डाइवर्सिफिकेशन, मतलब कि तुम उत्तर पंजाब से हो, तुम राजस्थान से हो, तुम गुजरात से हो, किसी भी तरह के स्टेट के या एरिया के, प्लेस के, politics के, किसी भी तरह के भेदभाव के बिना बनाए गए थे। और यहाँ पे जो अलग-अलग एक्सपर्ट थे उनको बुलाए गए थे। ये जो एक्सपर्ट थे 389 लोग, इनमें किसी भी तरह का भेदभाव नहीं था, ये सारे के सारे एक थे। ओके, इनमें कोई भी तरह की मतलब कि ऐसा नहीं कि हिंदू तो हिंदू हैं, मुसलमान तो मुसलमान हैं, सिर्फ गुजरात के लोग, यहाँ पे सभी तरह के लोग थे। जवाहरलाल नेहरू, सरदार वल्लभ भाई पटेल, मौलाना अब्दुल कलाम, ये अब्दुल कलाम आजाद नहीं है, इस, जो आप एपीजे कलाम, एपीजे अब्दुल कलाम पढ़ते हो वो नहीं है, ये वो अलग है, ठीक है, तो इसको मिक्स ना करें। सो सरदार जवाहरलाल नेहरू, सरदार वल्लभ भाई पटेल, मौलाना अबुल कलाम आजाद, Shyam Prasad Mukherjee, H P Modi, H V Kamnath, Frank Anthony, Kanaiyalal Munshi, Krishna Swami Iyer, Baldev Singh and ये जो थे जो मैन रिप्रेजेंटेटिव थे, इनके कुछ कुछ नाम है। 389 में से कुछ कुछ लोगों के ही आपको नाम टेक्स्ट बुक में दिए। एग्जाम में बहुत बार पूछा जाता है कि वुमन रिप्रेजेंटेटिव कौन था, कौन कौन थे जो लेडी में थे, तो ये एग्जाम में बहुत बार पूछा जाता है। तो सरोजिनी नायडू, विजया लक्ष्मी पंडित, ये जो दो सबसे मेन इंपॉर्टेंट मेंबर थे एज ए वुमन। बहुत सारी वुमेन्स और भी रही होंगी, बट सिर्फ ये दो ही नाम आपको टेक्स्ट बुक में दिए गए हैं कि वुमन रिप्रेजेंटेटिव कौन से थे, सरोजिनी नायडू एंड विजया लक्ष्मी पंडित, ये दो थे जो Constitution बनाने में एक हेल्पफुल मेंबर रहे थे। अब डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो प्रेसिडेंट रहे थे Constitution असेंबली के, जो Constitution बन रहा था जिसमें 389 मेंबर्स के जो प्रेसिडेंट थे, जो इन सब के बारे में इंफॉर्मेशन रखते थे और डिस्कस करते थे, वो कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, एग्जाम में बहुत बार पूछा जाता है, who is the president of Constitution Assembly? Doctor Rajendra Prasad. A drafting committee was appointed to the draft a constitution. Draft मतलब उसको लिखना, जो भी रूल्स बना रहे हो, जो डिस्कस कर रहे हो, फिर उसको लिखना पड़ता है डिटेल में, उसके नियम, सब पॉइंट। जैसे अगर आपने फर्स्ट डाला कि रेलवे के लिए कौन से कौन से रूल्स होंगे, तो उसके अंदर A B C D changes कौन से करोगे, तो रेलवे चेंजेस में ए बी सी डी, ऐसे अलग अलग बुक्स जो है बनाई गई थी। और ऐसे इसी तरह से पूरी दुनिया का सबसे बड़ा Constitution इंडिया का बन चुका था धीरे धीरे करते। तो ये जो ड्राफ्ट थी, ये जो डिटेल में लिखने की जो इंफॉर्मेशन थी, ये काम किसने किया? तो डॉक्टर भीमराव आंबेडकर। तो डॉक्टर भीमराव आंबेडकर जो थे चेयरमैन रहे थे हमारे ड्राफ्टिंग कमेटी के। तो ये क्वेश्चन दो एग्जाम में आ सकते हैं। This is the picture of Doctor Rajendra Prasad, this is the president of the constitution. And next अगर हम बात करें तो डॉक्टर भीमराव आंबेडकर ये ड्राफ्टिंग कमेटी के हेड थे। देखो आप यहाँ पे इनके हाथ में बुक भी देख सकते हैं, ये पूरी की पूरी जो बुक लिखी गई थी रिटर्न फॉर्म में, उनका जो पूरा का पूरा श्रेय किसे जाता है? डॉक्टर भीमराव आंबेडकर को। और इसको डिस्कस करने में, इनको चेंजेस करने में और इनको डिटेल बनाने में हेल्प किसने की थी? प्रेसिडेंट मतलब कि राजेंद्र प्रसाद जी ने। तो ये दो सबसे इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन थी जो एग्जाम में कई बार पूछी जाती है। The Constitution Assembly started working on 9th November 1946। अब याद रहे कि कब शुरू हुआ ये, तो 9th नवंबर 1946 को इन लोगों ने काम की शुरुआत की। कितने मेंबर थे? 389 मेंबर, जिसमें एक प्रेसिडेंट था और एक ड्राफ्टिंग कमेटी का हेड। इन लोगों ने काम शुरू किया और इन लोगों ने काम खत्म करने में कितने सेशंस, मतलब कि कितनी बार डिस्कशन ग्रुप लिए, तो 166 सेशन जो थे असेंबली के थे। मतलब कि इन लोगों ने पूरे दिन, मतलब कि जितना भी टाइम लिया उसमें 166 डेज तो उन्होंने मिलकर मीटिंग की सबने। बाकी के दिनों ने उन्होंने इंडिविजुअली मीटिंग की, एक दूसरे से लेटर से बात की होगी या फिर एक दूसरे से डिस्कस करके चेंजेस किए होंगे या रूल्स बनाए होंगे। बट टोटल 166 सेशन हुए थे उस टाइम के अंदर इस Constitution को बनाने में। और कितना टाइम लगा था? तो दो साल ग्यारह महीने और सत्रह दिन। कुछ कुछ बुक में ये जो डेज वाला जो प्रॉब्लम है रहा है, कहीं पे नौ दिन लिखा है, कहीं पे तेरह दिन लिखा है, कहीं पे सत्रह दिन लिखा है, बट आप यहाँ से डेज कैलकुलेट कर लोगे तो आपको पता चल जाएगा। तो इससे दो साल मतलब कि two years eleven month and seventy days जितना टाइम लगा था। मतलब कि इंडिपेंडेंट के बाद भी ये प्रोसेस चालू हुई थी, आजादी के बाद भी ये Constitution जो है बन ही रहा था, कंप्लीट तरीके से बना नहीं था। Member of the assembly discuss the threadbare each and every detail in provision provisions keeping in the concern the matter. यहाँ पे असेंबली में सब लोग जो भी डिस्कस करते थे, जितने भी रूल्स थे उसको डिटेल में डिस्कस करते थे कि इस टॉपिक का क्या क्या प्रॉब्लम हो सकता है। अब देखो अभी के टाइम में जो भी मतलब कि कोई भी प्रॉब्लम, अभी अपहरण हो रहा हो, रेप हो रहा हो, मर्डर हो रहा हो, किसी भी तरह का क्राइम हो रहा हो या किसी भी तरह के चेंजेस जो है, उन सारी चीजों के रूल हमें अभी के अभी Constitution में मिल जाते हैं। तो इनके बारे में डिटेल में सोचना बहुत बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है और इन्होंने ये कंट्री के लिए किया और बहुत ही डिटेल में Constitution बनाया। Constitution के अंदर कितने आर्टिकल थे, मतलब जैसे मैंने आपको बताया एक रेलवे, एक अलग अलग जो स्टेट्स हैं उनके बारे में। ओके, अब आपको अगर आर्टिकल्स के बारे में और अपेंडिसेस के बारे में डिटेल में पढ़ना है तो आप विकीपीडिया पे चेक कर सकते हैं। आपको सिर्फ लिख, या फिर आप गूगल भी कर सकते हैं। आपको गूगल पे जाके लिखना क्या है, Constitution of India, बस आपको खाली इतना लिखना है। आपको एक पीडीएफ मिल जाएगी इंग्लिश में और हिंदी में, जो चार चार से पाँच एमबी की है, ज़्यादा नहीं है। वहाँ पे आके जाके आप पढ़ सकते हो। वहाँ पे आपको डिटेल में सारे के सारे 295 आर्टिकल्स दिए हैं और एट अपेंडिसेस के बारे में दिए, बट ये पहले थे। अभी इसमें क्या चेंजेस हो गए, इसमें और हंड्रेड जितने अपेंडिसेस बढ़ा दिए गए। मतलब अभी कितने हैं, 395 आर्टिकल्स और नाइन अपेंडिसेस। अब अगर आप गूगल नहीं करना चाहते तो इसकी लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से आप इसको डाउनलोड करके देख सकते हो। बहुत ही बड़ी डिटेल इंफॉर्मेशन है। ओके, इसको आप वहां पे देख लेना कि ये आर्टिकल्स और नाइन अपेंडिसेस कौन से कौन से हैं। तो ये डिटेल में उन लोगों ने जो भी नियम बताए बनाए थे वो इन टॉपिक्स को इन आर्टिकल्स के अंदर और इन अपेंडिसेस के अंदर कवर कर लिया गया है।
और फाइनली ये कब बना, मतलब कि दो साल ग्यारह महीने और सत्रह दिन लेने के बाद नाइन्थ नवंबर 1946 को शुरुआत करने के बाद ये खत्म कब हुआ, तो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनपचास, 26 नवंबर 1949 को इनकी प्रोसेस कंप्लीट हो गई, पर इसको अभी तक इन्होंने अप्लाई नहीं किया। Constitution was unanimously unanimously passed in the Constitution Assembly और सबने मेजोरिटी दे दी कि अब ये जो Constitution बना है वो सही है। <coughs> ऑन 26 जनवरी 1950 और 26 जनवरी 1950 को Constitution को इंडिया में अप्लाई किया गया, एग्जिस्टेंस के रूप में इसको अप्लाई किया गया कि अब सब लोग इस नियमों की जो श्रेणी है इसको फॉलो करेंगे और इसीलिए रिपब्लिक डे मनाया जाता है आज भी 26 जनवरी 1950 को। That's why we are celebrating a 26 January 1950 because of on this day we apply our constitution rule. That's why we are celebrating as a Republic Day. Okay, so every year on 26 January celebrated the Republic Day with the national fervor. Okay, so we are very happy to see that कि दुनिया का सबसे बड़ा जो आर्टिकल था, जो सबसे बड़ा Constitution था वो इंडिया का है, जिसको लिखने में सबसे ज़्यादा मेहनत और सबसे ज़्यादा टाइम लिया गया, दो साल ग्यारह महीने और सेवनटीन डेज। और ये रिटर्न फॉर्म में है। दुनिया में सबसे लेंदी Constitution और रिटर्न फॉर्म में किसी का हो तो वो किसका है, इंडिया का है। इसका रीजन ये है कि यहाँ पे बहुत अलग अलग तरह के रिलीजन के लोग हैं, धर्म के लोग हैं। इंडिया एक सेक्युलर कंट्री है जहाँ पे किसी भी तरह का धर्म का भेदभाव नहीं होता। ये सारी चीज़ें जो हैं टॉपिक, इसके बारे में हम आगे डिटेल में बात करने वाले हैं कि इन सारी रीजनों की वजह से ये बहुत ही डिटेल बन गया। The constitution provision for the citizenships, rights, duties of the people, directive principle of the state policy, union state relation, election and emergency provisions. Okay, इस Constitution में क्या क्या था? तो सिटीजनशिप मतलब कि आप कब वोट कर सकते हो, जो अभी आपकी एज होनी चाहिए अठारह साल के बाद आप वोट कर सकते हो। आपके कौन से कौन से हक हैं, आपके कौन से कौन से राइट्स है, आपकी ड्यूटीज क्या है, ये सारी चीज़ों के बारे में हम नाइन्थ चैप्टर में पढ़ने वाले हैं डिटेल में कि आपके राइट्स कौन से हैं, आपकी ड्यूटीज कौन सी है, सिटीजनशिप क्या है, directive principle of the state policy क्या है, मतलब कि स्टेट और सेंट्रल, हमारे यहाँ पे दो तरह की मतलब गवर्नमेंट है, दो टाइप में काम करती है, सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट। सेंट्रल गवर्नमेंट आपको मिलेंगे प्राइम मिनिस्टर जो हमारा अभी है नरेंद्र मोदी, और स्टेट में आपको मिलेंगे चीफ मिनिस्टर जहाँ जो अभी हमारे विजय रूपाणी इन गुजरात। तो अब इन टाइप को देख सकते हो कि डायरेक्टिव प्रिंसिपल में आप ये भी चीज देख सकते हो कि सेंट्रल और स्टेट के बीच में क्या रिलेशन है और किस तरह से जो स्टेट है, राज्य है, अपने अलग नियम बना सकती है, बट Constitution से अलग नहीं। बी रिमेंबर, अलग नियम मतलब कि किस तरह से अलग मेथड हो सकती है, नियम अलग नहीं हो सकते। बी रिमेंबर, अलग नियम का मतलब, मेरा कहने का मतलब यह है कि कोई भी रीत को जो है मेथड को है उसको थोड़ा बहुत चेंज कर सकती है। यूनियन स्टेट की अगर हम बात करें रिलेशंस के, दो अंदर अंदर राज्य के बीच में कैसे कैसे रिलेशन हो सकते हैं, गुजरात और महाराष्ट्र के, महाराष्ट्र और राजस्थान के, राजस्थान और एमपी के, बिहार और यूपी के, ओके, तो इन सब के कैसे रिलेशन हो सकते हैं अंदर अंदर, वो आप यहाँ पे डिस्कस कर सकते हो, चेंज कर सकते हो, देख सकते हो। इलेक्शन कैसे होंगे, उनकी मेथड कैसी होगी, इमरजेंसी प्रोविजंस, भारत में जब भी इमरजेंसी आएगी तब किस तरह से काम होगा। अभी भारत में इमरजेंसी का टाइम तो नहीं चल रहा, बट हम कैसे ड्यू टू कोरोना लॉकडाउन जो चल रहा है उसकी वजह से हम देख सकते हैं कि बहुत सारे जो लोग हैं सफर कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं गवर्नमेंट उनको हेल्प करने की कोशिश कर रही है, मैक्सिमम के लोगों को हेल्प मिले। तो ये कहीं ना कहीं प्रोविजंस जो है गवर्नमेंट में फॉलो किए हैं कि वो हमारे Constitution में लिखे हुए हैं, इसीलिए हम इसको कहते हैं most detail and elaborate document. So sorry for that कि क्वेश्चन बाद में आया और आंसर पहले आ गया। Thus the Constitution of India is the most detailed and elaborate document, और यही एक रीजन था जिसकी वजह से हम इसको मोस्ट डिटेल कहते हैं, क्योंकि यहाँ पे आपको सारी ऑल डिटेल इंफॉर्मेशन मिलेगी, कोई इंफॉर्मेशन बाकी नहीं है। आप एक छोटे से इंसान हो, आप एक मजदूर हो, वर्कर हो, या फिर आप एक चेयरमैन हो, आप एक सीईओ हो, एक बड़े बिजनेसमैन हो, या फिर आप कोई प्रेसिडेंट हो, चीफ मिनिस्टर हो, एमएलए हो, कुछ भी हो, आप सभी के लिए यहाँ पे रूल्स लिखे हुए हैं कि आप कौन सी पोजीशन पे है और किस तरह से काम करोगे। ये जो क्वेश्चन है ये बहुत ही मोस्ट टाइम पे है, एग्जाम में हर बार दो मार्क में पूछा जाता है। सो ये कुछ क्वेश्चन थे जो आज हमने पढ़े। सो गाइस अगर कोई भी डाउट हो तो आप मुझे प्लीज कमेंट सेक्शन में बताएं, और अगर हाँ ये अगर आपको हेल्पफुल है तो प्लीज मैक्सिमम लोगों तक शेयर करें ताकि वो भी इन चीज़ों को सीखें, समझें और लोगों को बताएं। So guys thank you so much, have a nice day, bye bye.